Welcome है आप सबका आपके अपने YouTube channel safety vision wala में। When we should use full body protection, तो आज हम बात करने वाले हैं Full Body Protection का यूज हमें कब और कहां करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इसे अच्छे से समझते हैं कि क्यों Full Body Protection सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। फर्स्ट है केमिकल एक्सपोजर। तो जब भी हम हैजार्डस केमिकल के साथ वर्क कर रहे हों या हैजार्डस केमिकल के आसपास वर्क कर रहे हों, तो ऐसी कंडीशन में हमें Full Body Protection का यूज़ करना चाहिए, क्योंकि केमिकल के कांटेक्ट में आने से बर्न का, पॉइजनिंग का और इंजरीज होने का बहुत खतरा होता है। सेकंड है बायोलॉजिकल हैजार्ड। तो जब भी हम ऐसे इन्वायरमेंट में वर्क करें जहां पर इन्फेक्शन होने का खतरा हो, जैसे मेडिकल फैसिलिटीज़, लेबोरेटरीज एटसेट्रा, इन जैसे प्लेसेस पर हमें Full Body Protection को प्रॉपरली वेयर करना चाहिए और ख़ुद को ऐसी कंडीशन में सेफ रखना चाहिए। थर्ड है रेडियोलॉजिकल हैजार्ड। तो जब भी हम इन जैसे प्लेसेस पर वर्क करते हैं, जैसे न्यूक्लियर पावर प्लांट में या फिर किसी रेडियोलॉजिकल इमरजेंसीज के रिस्पॉन्सेज में, तो ऐसे में हमें बहुत से रेडियो एक्टिव मटेरियल को हैंडल करना होता है या उसके आसपास होते हैं, तो जिससे हमें हार्म होने के चांसेस होते हैं। तो इससे सेफ रहने के लिए हमें प्रॉपरली Full Body Protection को वेयर करना चाहिए। तो फोर्थ है फिजिकल हैजार्ड्स। तो जब भी हम किसी ऐसे प्लेस पर वर्क करते हैं जहां पर मूविंग एंड हैवी मशीनरी से वर्क चल रहा हो या किसी ऑब्जेक्ट के फॉल होने का चांसेस हो या फिर उस प्लेस के सरफेस शार्प हो, तो ऐसे प्लेसेस पर हमें इंजरीज होने के चांसेस होते हैं। तो इसके लिए हमें Full Body Protection का यूज़ करना चाहिए और ख़ुद को सेफ रखना चाहिए। फिफ्थ पॉइंट है एक्सट्रीम टेम्परेचर। तो जब आप किसी ऐसी कंडीशन में वर्क करते हैं जिसका टेम्परेचर या तो बहुत कोल्ड हो या बहुत हीट हो, तो ऐसी सिचुएशन में जब आप वर्क करते हैं तो आपको थर्मल बर्न हो सकता है, फ्रॉस्ट बाइट यानी आपके डीप टिश्यूज डैमेज हो सकते हैं, या फिर आपको हाइपोथर्मिया भी हो सकती है। तो ऐसी एक्सट्रीम वेदर में हमें प्रॉपर Full Body Protection को वेयर करना चाहिए। सिक्स पॉइंट है fire fighting and rescue operation. तो Full Body Protection का यूज हम फायर फाइटिंग और रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान करते हैं, क्योंकि ऐसी सिचुएशन में आप स्मोक को इनहेल कर सकते हैं या फिर हम किसी अननोन केमिकल के कांटेक्ट में भी आ सकते हैं, जिससे हमें सीरियस इंजरीज हो सकती है। तो इन जैसे सिचुएशन से सेफ रहने के लिए हमें प्रॉपरली Full Body Protection को वेयर करना चाहिए। सेवेंथ पॉइंट है कंटेमिनेटेड इन्वायरमेंट। तो जब हम किसी ऐसे प्लेस पर वर्क करते हैं जैसे माइनिंग ऑपरेशन में या किसी हैजार्डस वेस्ट क्लीनअप में, तो ऐसी सेटिंग्स में जहां पर मिट्टी, धूल या टॉक्सिक एयर क्वालिटी मौजूद हो तो ये हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल हो सकती है। तो ऐसी कंडीशन में हमें प्रॉपरली Full Body Protection का यूज़ करना चाहिए। I hope आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके बताएं नेक्स्ट वीडियो आप कौन से टॉपिक पर चाहते हैं।